स्वागत है एक नए वीडियो में। आपको बताने जा रहे हैं नंबर सिस्टम का क्वेश्चन, ठीक है। टाइप वन देखिए, if a number x is divided by a two eighty nine then a remainder is eighteen. If a same number is divided by seventeen then the remainder is y, find the value of y. अब बोल रहा है कि इसमें कि वाई के वैल्यू फाइंड, फाइंड कीजिए। अब देखिए आप है ना, डिवाइड, डिवाइड को ये भूल जाइए, ठीक है, एक्स का वैल्यू भूल जाइए। जो रिमाइंडर दिया उसमें और same number of divided in seventeen, इसे डिवाइड कीजिएगा तो वन आएगा, इसका आंसर वन होगा, ठीक है। रिमाइंडर पूछा है वाई का, देखिए आंसर वन हुआ, ठीक है। दूसरा question, if the number of divided two seventy, two seventy three then the remainder is seventy five. If a same is divided in twenty four then the find the remainder, ठीक है। इसमें कह रहा है कि रिमाइंडर निकालेंगे, फर्स्ट क्वेश्चन ज़्यादा उसी तरह, ठीक है। आपको इस पर दस क्वेश्चन लगभग बता देंगे, ठीक है, जो आप भूल, भूल नहीं पाइएगा, ठीक है। देखिए ट्वेंटी फोर से सेवेंटी फाइव को डिवाइड कीजिए थ्री बार में, ठीक है, थ्री आया, ठीक है, आंसर इसका थ्री हुआ। The number when divided by eight ninety nine is a given a remainder is sixty three. If the same number is divided by twenty nine then the remainder will be, पूछ रहा है कि रिमाइंडर क्या होगा। देखिए इसको भूल जाइए, एट नाइन्टी नाइन को भूल जाइए, कहीं भी रहेगा आंख बंद करके एट इधर डिवाइडर जो शुरू में दिया रहेगा उसको भूल जाएगा, रिमाइंडर और फिर डिवाइड जो सेम नंबर दिए लिखा रहेगा उस पर सीधे उसको डिवाइड कर दीजिएगा, वो आ जाएगा। देखिए इसमें फाइव आ जाएगा रिमाइंडर में, ठीक है। When a number is divided by fifty six then a remainder is obtained is twenty nine, what will be a remainder when a number is divided in eight. देखिए फिफ्टी सिक्स को भूल जाइए फिर, ठीक है, और देखिए यहाँ ट्वेंटी नाइन है, यहाँ एट है, ठीक है, इसको डिवाइड कीजिएगा तो फाइव आएगा। देखिए next question, a number of divided by two ninety six is is given a remainder is seventy five. When at the same number is divided in thirty seven the remainder will be, इसमें भी पूछे रिमाइंडर, थर्टी सेवन से सेवेंटी फाइव को डिवाइड कीजिएगा टू बार में कटेगा, वन आएगा रिमाइंडर, आंसर इसका वन हो जाएगा। देखिए next question, number of a number when divided in one nine one one nine is leaves a remainder is nineteen, if it is divided in seventeen it will be leaves in remainder of. देखिए सेवनटीन को नाइनटीन से डिवाइड कीजिएगा तो वन बार में तो टू आएगा इसका answer. When a number is divided three five seven is remainder is thirty nine, if that are divided in seventeen a remainder will be इतना, सेवनटीन से थर्टी नाइन को डिवाइड कीजिएगा दो बार में फाइव आंसर होगा, ठीक है।
A number of when a divided is six leaves in remainder is three when a square of same number as divided in six the remainder will be. देखिए पिछले वाला वीडियो में आपको बताया था इसमें कहीं कुछ नहीं, इसमें सीधा डिवाइड कर देना था सिंपल, ठीक है, रिमाइंडर से डिवाइड कर देना था इसको। देखिए यहाँ पे स्क्वायर पूछ दिया है, तो देखिए थ्री किसका स्क्वायर पूछा है, तो थ्री का स्क्वायर पूछा है, यहाँ लिखा हुआ है remainder is three when a square of the same number and divide in six. Three को स्क्वायर करेंगे तो नाइन होगा, अब नाइन है ना, सिक्स से इसको डिवाइड कीजिएगा वन बार में थ्री आएगा इसका आंसर, ठीक है। देखिए दूसरा question, in a number is being divided by fifty two given a remainder is forty five, if the number is divided in seven thirteen then the remainder will be. देखिए इसमें नहीं पूछा है, इसमें से सिंपल पूछा है, तो थर्टी को फोर्टी फाइव से डिवाइड करेंगे थ्री बार में सिक्स आंसर आएगा, ठीक है। अब देखिए अगला, when a number divided in eight nine three is remainder is one nine three, what will be remainder when it is divided in forty seven. Forty seven से डिवाइड करेंगे वन नाइन थ्री में तो चार बार में डिवाइड होगा और फाइव आएगा इसका आंसर। देखिए अब टाइप टू में आपको बताते हैं, टाइप टू, ठीक है। देखिए a number is divided in five leaves remainder is three, what is a remainder when the square of same number is five. देखिए इसमें भी उसी तरह थ्री, थ्री दिया हुआ है इसमें, ठीक है, यहाँ देखिए थ्री दिया हुआ है, इसको स्क्वायर करेंगे नाइन आएगा, यहाँ नाइन आएगा, ठीक है। फाइव सिक्स डिवाइड करेंगे फोर आ जाएगा। When n is divided is six the remainder is four, when two n is divided six the remainder is. देखिए एन दिया हुआ है सिक्स, ठीक है, एन, एन कह रहा है चार है, तो इसका टू एन क्या होगा, तो टू एन इसको टू से इंटू कर देंगे एट आ जाएगा, सिक्स से डिवाइड कर देंगे टू हो जाएगा, ठीक है। देखिए a number is a divided in one ninety two is given in remainder is fifty four, what is the remainder will be of ten are divided the same number is sixteen. Sixteen से फिफ्टी फोर को डिवाइड करेंगे थ्री बार में कटेगा सिक्स आएगा, ठीक है। अब देखिए when a number is divided by thirty six the remainder is nineteen, what will be the remainder is then the n is divided in twelve. Thirteen, देखिए थर्टी सिक्स दिया हुआ इसको भूल जाइए, ठीक है, नाइनटीन है, ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे सेवन आएगा। और देखिए a number is divided by two eighty eight is one fifty, one fifty as a remainder when a same number is divided in thirty five. One fifty, one fifty eight thirty five से डिवाइड करेंगे टेन कटे आएगा रिमाइंडर में थ्री बचेगा, ठीक है, तो टेन आंसर हो जाएगा। देखिए ये सब बेसिक क्वेश्चन है, ये railway में एकदम सिंपल क्वेश्चन पूछता है, वो भी railway एल पी यू में, ठीक है।
देखिए कोई भी कंपटीशन में बैठिएगा मैथ जरूर आना चाहिए, ठीक है। बेसिक मैथ, बेसिक मैथ रहेगा वही सही आएगा, ठीक है। देखिए अब दूसरा क्वेश्चन टाइप थ्री में देखिए, the number is place value of five is three two five four seven one zero, ठीक है। पूछ रहा है पाँच का प्लेस वैल्यू कितना है, देखिए यहाँ पाँच लिखा है, इस पर इसका कितना है, एक दो तीन चार, चार डिजिट है ना, इधर लेफ्ट से इधर आएंगे, राइट से, राइट से लेफ्ट साइड में आएंगे, ठीक है। तो इधर यहाँ पे चार जीरो डाल देंगे और इधर फाइव पूछा है फाइव देंगे। The face value of eight in a number is four five eight nine two six, ठीक है। फेस वैल्यू पूछा है, फेस वैल्यू सीधा जो रहेगा वही हो जाएगा, ठीक है। A sum of number, a sum of value, place value of three in the number five zero three five three is, अब पूछ रहा है इसका सम बताइए, ठीक है। थ्री का जो प्लेस वैल्यू उसका सम बताइए, तो थ्री यहाँ पे दो दो जगह है, ठीक है। तो पहला जो बड़ा वाला है इधर राइट से लेफ्ट साइड में जा रहे हैं, तो पहले इधर पहले उस साइड वाला ये वाला बताएंगे थ्री, ठीक है। इसके आगे कितना आती है डिजिट है, तीन है, तो यहाँ तीन डाल दिए, ठीक है। उसके बाद ये तीन के बाद कितना है, एक है, तो इसको जोड़ देंगे थ्री जीरो थ्री आएगा, ठीक है। The difference between a place value is C of seven and seven in the number five two five four three five, ठीक है। अब पूछ रहा है सेवन का जो प्लेस वैल्यू है, ठीक है, इसका प्लेस यहाँ थ्री होगा, सेवन का जो प्लेस वैल्यू है और थ्री का जो प्लेस वैल्यू है उसमें डिफरेंस बताना है। तो सेवन के बाद कितना डिजिट है, तीन डिजिट है, ठीक है, एक दो तीन डिजिट है, तीन हो गया, थ्री का कितना एक डिजिट है, ठीक है, यहाँ हो गया, इसको माइनस कर देंगे इतना आ जाएगा। देखिए ये वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक और सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। The difference between a local value and the face value of seven is a natural, ठीक है, न्यूमेरिकल है, ठीक है। इतना दिया हुआ डिजिट, ठीक है, इसको कीजिएगा तो डिफरेंस निकल जाएगा, ठीक है। The sum of greater and smallest on the five digit, कह रहा है कि जो है पांच डिजिट का ग्रेटर बताइए और स्मॉल, तो पांच डिजिट में नाइन हो जाएगा, पाँच बार हो जाएगा, ठीक है। स्मॉलेस्ट में वन पे चार डिजिट जीरो हो जाएगा। इसमें कह रहा सम करने के लिए, मतलब जोड़ने के लिए कह रहा था, इसको जोड़ दीजिएगा one zero nine nine four time आ जाएगा नाइन, ठीक है। If our largest three digit on a subtract from the smaller five digit on number then the remainder. देखिए कह रहा है कि थ्री डिजिट बताइए बताइए लार्जेस्ट में, तो तीन को नौ हो जाएगा, और कह रहा पाँच डिजिट बताइए वही स्मॉलेस्ट में, तो एक बार चार को जीरो हो जाएगा, इसको माइनस कर दीजिएगा तो आ जाएगा नाइन जीरो जीरो वन आ जाएगा, ठीक है। देखिएगा a sum number the smallest number of five digit ये बीइंग What is the three what with three and end a with five, कह रहा है कि जो है फाइव डिजिट का नंबर बताने के लिए, तो ये हो जाएगा, ठीक है, स्मॉलेस्ट में। और इसमें कह रहा है लास्ट और फर्स्ट वो होना चाहिए ये नंबर, तो यहाँ थ्री और इसके बीच में जितना जीरो है, एक दो तीन वो पड़ेगा, तीन हो जाएगा, एक फाइव हो जाएगा, ठीक है। देखिए what is the minimum number of four digit formed by a using a digit two four zero seven, ठीक है। इसको अरेंज कीजिएगा, देखिए ये वाला आपको अरेंज करना होगा, ठीक है। अब सोचिएगा कि पहले स्मॉलेस्ट है तो पहले जीरो लिख देते हैं, तो वो नहीं तो उसके बाद तीन डिजिट हो जाएगा, ठीक है। इसमें कह रहा फोर फोर डिजिट का, ठीक है, तो पहले जीरो, उसका मतलब पहले टू हो जाएगा, फिर जीरो हो जाएगा, फिर फोर हो जाएगा, फिर सेवन हो जाएगा, ठीक है। All natural number and zero are called is whole number, ठीक है। Every rational number is also a real number, ठीक है। और नंबर is pi, पाई क्या है, इरेशनल, एन इरेशनल नंबर, ठीक है। और root three is an a या एन, ये भी इरेशनल नंबर हो जाएगा। The number is root three is कह रहा एन इन्फिनिटिव और नॉन रिकरिंग डेसिमल, ठीक है, इसका कभी अनंत नहीं होगा, ठीक है। P and Q are two positive integer such that P and Q is equal to sixty four है, which of the following can not be value of P plus Q. P and Q है जो है सिक्सटी फोर है, तो इसको ऐसे तोड़ना है कि इसको ऐड करने पे मतलब कि उसमें दिया रहेगा, उसमें आंसर आना चाहिए, ठीक है। तो देखिए सिक्सटी फोर कैसे लिख सकते हैं, eight into eight, two into thirty four, four into sixteen, sixty four into one, ठीक है। इसको ऐड करेंगे तो सिक्सटी आ जाएगा। इसमें ऑप्शन था, ठीक है, मैं ऑप्शन नहीं बता रहा हूँ क्योंकि इसमें कह रहा है कि उसमें मतलब ऑप्शन में था कि चार डिजिट है, तो इसमें ये नहीं मिल रहा था, ठीक है, सिक्सटी फाइव नहीं मिल रहा था। If x plus y is equal to nine and the both y and z are positive integer greater than zero then the maximum value of x can taken का x plus y is equal to nine. तो देखिए एक्स और वाई कह रहा है कि एक्स का वैल्यू बताने के लिए, ठीक है, एक्स का वैल्यू बताने के लिए, तो वाई और जेड का वैल्यू वन पुट कर देंगे, एक्स तो इसको माइनस कर देंगे तो सेवन आ जाएगा, ठीक है। देखिए what is the, what is the sum of square of the digit from one to nine, one और टू के वन से लेके नाइन के बीच में अति पूछ रहा है, डिजिट पूछ रहा है, ठीक है। तो देखिए one two three plus dash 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 nine हो जाएगा यहाँ तक, ठीक है, यहाँ नाइन है, ठीक है। और इसका फॉर्मूला हो जाएगा n bracket n plus one by two हो जाएगा, ठीक है। इसको सौ अति कर देंगे, स्क्वायर कर देंगे इस पर, तो ऐसे हो जाएगा एन एन ब्रैकेट में फिर एन प्लस वन, फिर टू एन प्लस वन, फिर सो that करेंगे, इसको पुट करेंगे तो टू एट्टी फाइव आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए if n is an integer between twenty और eighty then the any Any of the following code in x plus seven is accepted, ठीक है। एक्स प्लस सेवन जो एक्सेप्ट करेंगे, ठीक है, एक्सेप्टेड कर रहा है, इसको इक्वेशन इक्वल टू जितना दे है मतलब कि वो रहेगा, ठीक है, उसमें ऑप्शन रहेगा, ठीक है। जैसे आपको ऑप्शन में ये दिया फोर्टी सेवन है, नहीं, फोर्टी सेवन है, बी में आपको फिफ्टी एट हो जाएगा, सी में आपका एट्टी फोर हो जाएगा, डी में आपको सेवन, डी में एट्टी एट हो जाएगा, ठीक है। इसको जो है इसको इक्वल टू में करके, ठीक है, इसको पुट करेंगे तो फोर्टी आएगा। ये आपको, ये आपका सॉल्व हो रहा है, मतलब कि ट्वेंटी और एट्टी के बीच में वैल्यू आ रहा है। फिर इसको फिफ्टी वन, फिफ्टी वन इसके दोनों के बीच में वैल्यू आ रहा है, और एट्टी फोर, एट्टी फोर पुट करेंगे तो सेवेंटी सेवन, सेवेंटी सेवन भी आ रहा है, और फिर eighty eight, eighty eight put करेंगे एट्टी वन, ये नहीं आ रहा है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। Thank you for watching video.